भारत की अजादी के बाद विप्रथम ग्रह मंत्री और उप्रदाह मंत्री बने बार्डॉली सत्याग्रा का नेत्रित्व कर रहे पटेल को सत्याग्रह की सफलता पर वहां की महिलाओने सर्दार की उपाधी प्रदान की अजादी के बाद विभिन रियास्ततों में बिखरे भारत के भूराजनेतिक एकिकरण में केंद्र भूमिका निभाने के लिए पटेल को भारत का बिसमार्क और लौपुरिश भी कहा जाता है राश्ट्र एकता दिवस 31 अक्टूबर को सर्दार वल्लभाई पटेल की जैनती के रूप में मनाया जाता है भारत में वर्ष 2014 में पहली बार राश्ट्र एकता दिवस मनाया गया था तो असी भी लोगानों ये पैगाम दे रहे हैं के राश्ट्री एकता हर किस अपना हर हीले उनु बहाल रख्या जावे राश्ट्री का पैगाम लोकता कौन जाके कि ये पैगाम से दार पटेल ने हिंदुस्तानी अवामनों देता थी और असी अप्रण कर दे हैं के असी हर कीमत ते जड़ी राश्ट्री एकता है उनु बहाल रखांगे और गे नड़ों भी मजबूत करांगे क्रोस कंट्री करवाएगे जिस विच असी सारे बच्चे ने पागला लड़किया ने जिदे विच आनु बहुत मजाया आते बहुत वधिया फील होया कि असी इस क्रोस कंट्री विच पागला आते पोजीशना वील हासल किती आने क्रोस कंट्री विच पागला ना चाहिदा है एक तो श्रीट विच फिटनस रहेंदी है और श्रीट आन दूस्त रहेंदा है तो लोक जागरीत होने चाहिदे ने एक रोस कंट्री पाई बल पटेल वास्ते करवाई गया है, इस कंट्री वीच सानू सारे न पागला आना चाहिधा है, नाले ती स्री तंदरुस तरह नाले ता साड़ी स्री दी कस्तर तुन्दी रहें दी है, सारे स्पोर्स मैंने आज हवाखवाख खेड़ा ने एदे वीच पागला सानू सारे न मिलके इसी कंट्री वीच आना चाहिधा सिगा। गुर्दासपूर से भुपाल सिंग की रिपोर्ट लेडिस्ट न्यूस और इंट्रस्टिंग कॉमेडी और एंटर्टेंबिन वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल नाशनल बास और लाइक करें हमारा फेस्बूक पेज़ कीप लाइकेंग